इस बार किस्स्य संगीत के में हम बात करने जा रहे हैं फिल्मी संगीत में उर्वांचल की लोग धनों का तड़का पुराने दोर की हिंदी फिल्मों के संगीत का अपनी प्रतवा के साथ ही अपने अपने अंचल की लोग धनों को भी साथ लेके आए थे मदन मोहंजी पंजाब और स्डी बर्मन सहब उत्तर पूर्वी राज्यों की लोग धनों का खजाना लेके आए थे उनकी आँचलिक धनों पे आधारित बहुत सारे हिट आज भी लोग के जहन में गूंचते हैं बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश में लोग गीतों की एक संवद्ध परंपरा रही है चैती, कजरी, लच्छारी, फगुआ, बारा मासा, बिरहा, रोपनी और कटनी गीट, सोहर के गीट ये सब आँचलिक जीवन का एहम हिस्सा रहे हैं इस लोक रंजजन परंपरा की मिठास और खुश्बू, हिंदी फनू में बिहार की गुपाल गंग जिले के चित्रगुप्त शिवास्तर लेकर आए थे आप और हम उन्हें उनके फिल्मी नाम चित्रगुप्त से जानते हैं चित्रगुप्त ने भावी मैं चुप रहूंगी गंगा की लहरे जबक उचे लोग जैसी हिट फिल्मों में जबजर्स संगीत दिया था उनका ज्यादे तर काम बी और सी ग्रेट की फंटासी पीरियड क्राइम और स्टंट फिल्मों में था कई बार फिल्में चलती थी कई बार नहीं भी चलती थी पर लोगों की जुबान पर उनके गीट जरूर रहते थे नहीं पीड़ी को मालूम हो या नहीं हो लेकिन जित गुप्त जी ने हजाज से भी अधिक सदबहार गीतों की एक अकूत विदासत हिंदी फिल्मों में दी है 1969 में जित गुप्त का संगित बद्ध किया हुआ काली टोपी लाल रुमाल फिल्म का गाना लागी छूटे ना अब तो सनम आज भी लोगों को याद है 1960 में काला पानी फिल्म में नजर लागी राजा तोरे बंगले पर हिट हुआ था इसके लोग धुन लोगों को बेहत पसंद आई थे 1960 में ही उनकी फिल्म माबाप आई इसमें लागी उनकी सुदतिया कुछ ऐसी भली गाना था इसमें भी बिहार की आँचने खुश्बु थी 1961 में सबसे पहले पुरवांचल की लोग धुनों पर आधाई एक नहीं कई हिट गाने नौशाद साब ने गंगा जमना फिल्म में दिये थे नैन लड़ जई हैं ना मानू ना मानू ना मानू रे दगाबाज तोरी हमके विधाता दिहा ले हर गली हर सड़क पर गुईने लगे में एक भूश्परी फिल्म आई थी लागी नहीं छूटे राम यह फिल्म सुपर डुपर हिट हुई चित्र गुप ने इस फिल्म के सारे गाने कंपोस किये थे लाल लाल होटोवा और इस फिल्म का टाइटिल सौंग भूश्परी छेत्रों में ही नहीं पूरे देश भर में हिट हुआ इसी साल एक और भूश्पुरी फिल्म गंगा मैया तोरी पियरी चड़े बे आई इसमें चित्र गुप और शेलिन दोनों ने मिलकर संगीत दिया था इसमें हे गंगा मैया और काहे बसुरिया बजाले जैसे हिट गाने आये थे 1964 में एक फिल्म आई नाम था गंगा की लहरे इसमें भी पूर्वांचल की धुनों की मिठास थी बैरी विश्वा बड़ा दुख देवो रामा देखो रे कोई कमनिया और मचलती हुई हवा में चमचम आज भी संगीत प्रेमियों के याद में ताजा हैं इस तरहे धीरे धीरे पूर्वांचल का आंचलिक लोग संगीत हिंदी फिल्मों में च्छाने लगा एक और फिल्म का वो लेक करना चाहूंगा 1966 में शैनिन ने तीसी कसम फिल्म बनाई थी बॉक्स आफिस पर ये लुड़क गई लेकिन इसके गीत, संगीत और कहानी हिंदी फिल्मों में मील का पत्थर साबित हुए फिल्म की शूटिंग बिहार में हुई थी राज कपूर और वहीता रह्मान लीट भूमिका में थे शंकर जैकेशन इसके कंपोसर थे लेकिन हर गाने में शेलिन की अपनी निजी छाथ दिखाई देती है पान खायो सहिया हमार मारे गए गुलपाम चलत मुसाफिर मुहलिय रे सजनवा बैरी हो गए हमार खूब चले उर्वांचल की लोगधनों का जादू 1982 की फिल्म नदिया का फार में भी देखने को मिला रविन जैन ने कौन दिशा में लेके चला रे बटोहिया और बबुआ और बबुआ जैसे यादगार गाने दिये बाद में इसी कहानी पर 1994 में राश्शी प्रोड़क्शन ने ही हम आपके हैं कौन फिल्म बनाई जो हिंदी फिल्मों के इतिहास में सबसे लोग प्रिये फिल्मों के शीश पर पहुँच गई इस फिल्म में एक बिदाई गित है बाबुल इसे पिहार की मश्यूर गाई का शादा सिना ने गाया था दो हजातीन में प्रकाश ज्जा की फिल्म गंगा जल में भी पूरवांचल की कुछ बहतरीन लोग धने देखने को मिली मुझे तो संगीत शांडलिय का कंपोस किया हुआ और ललित का गाया चांदी के रुपईया मौँ अच्छा लगता है पिछले सालों में क्राइम विशे पर बनने वाले फिल्मों का काफी साई फिल्मों का कथानक बिहार के कस्बों और शेहरों के इदगुद गुमता है 2015 में वन्स अपॉन एक टाइम इन विहार फिल्म आई थी इसमें मोहित चोहान ने सुभे का आगाज गया है हाना कि गया तो थोड़ा कंटेंप्रिय अंदाज में हैं लेकिन ये पूरा का पूरा तमाशा गीत है पिछले दुनों गैंग आफ बासेपूर शंकला के दो फिल्में आई इन फिल्मों के दो गानों का विशेश रूप से ओ लेक करना चाहूंगा खुश्बु राज और रेखा का गया हुआ ओ बुमनिया और दूसरा तार बिजली से पतले हमारे पिया जिसे शादर सिना जी ने गया था चलते चलते मैं यह जोड़ना चाहूंगा कि जहां एक और हिंदी फिल्मों ने पूर्वांचल की लोग परंपरा के खुश्बू और मुठास दोनों को समाहित किया है वहीं पिछले कुछ सालों में बिहार और पूर्वी उत्तरप्रदेश के लोग गीतों के नाम पर दो अल्थी और अश्लील गाने परोसे जा रहे हैं लेकिन मुझे भरोसा है कि इन सब का जीवन शुनक ही रहेगा मित्रों इस बार इतना ही अगली बार मिलेंगे किसी और संकीत किस्ते के साथ चांद जैसे मुखडे पे बिंदिया सितारा